हलो, नमस्कार, गुडूनिंग, काफी अच्छी अपडेट के साथ फिर एको नई विकिंसी की बात मैं आज आप लोगों के लिए करने वालों अगर आपके पास दसवी और आईटेई की कॉलिफिकेशन हैं और आप करना चाहते हैं एक अच्छी कंपने में जोब तो आप जरू लगा सकते हैं भारत के सभी विध्यारतियों के लिए एक नई रिक्यूर्मेंट जारी हुई है जिसमें UIL, UCIL के अंदर रिक्यूर्मेंट की गई है जिसके अंदर आप लोगों को अपरेंटेश पदों पे भरती हो गई और 13 अक्टुमबर से आविदन शुरू हो चुका है आविदन करने के लिए UCIL अपरेंटेश 2030 के लिए यानि कि Uranium Corporation of India Limited के अंदर अपरेंटेश के लिए 243 पदों की भरती के लिए आविदन बड़क्यार शुरू की गी है भरती के माद्यम से विविन ट्रेड और अन्य उम्मीदवारों की भरती की जाएगी इसमें सामिल होने वाले विद्धारती 13 अक्टूंबर से 12 नौंबर के बीच आविदन कर सकते हैं इससे पहले पहले फोर्म को सम्मिट करवाना होगा आप लोगों को जो डिटेल की बात करें तो ये यूरेनियम कार्पूरेशन ओप इंडिया लिमिटेड के तैत अपरेंटिस भरती परक्रिया के लिए नोट्रिपिकेशन जारे क्या गया था जिसमें ठिती और आविदन की गूशना कर दी गये ये सरकारी नोकरी की तलास कर रहे है यूवाओं के लिए इस भरती में सामिल होनी के लिए एक अच्छा मुका है आविदन योग्य उमिद्वार एक निधर तिती से पहले ही इसमें आविदन करें जिसकी ओफिसली साइट ucil.gov.in पे जाके अपलाई कर सकते हैं यहाँ पे देखें UCIL के अंदर जो 243 पद अप्रेंटिस के लिए भरे जाएंगे वो ट्रेड के अनुसार विभिन यहाँ दीजगी है जानकरी अब ध्यारती इन पदों के आधार पे आविदन करने की कोशिस करें जैसे फिडर अगर आपके पास हैं तो 82 पद हैं इलक्ट्रेने इसके बात की जाएं तो 82 है वेल्डर की बात करें तो 40 पद हैं वो ट्रेन मसीनर की बात करें या फिर मेकेनिकल डीजल की बात करें तो कारपेंटर या फिर पलंबर या कुल पदों की बात की जाएं तो वो भ दिम से मानने ता प्राप्त है तो आप इसमें आविदिन करके फोम बर्ष रखते हैं आयो नियून्तम 18-25 वस्ते की होना जरूरी है और ये 13 अक्टमबर 2023 से ही गणना की जाएगी आई होप ये भी आप लोग समझ चुक्या होंगे ओफिशल विग्यापन के मैं बात करूँ तो यहां पर देखें ये इसका ओफिशल विग्यापन है और आप लोग ये इसमें भी पूरी वही डिटेल्स दे रखे जो मैंने आप लोगों को बताई है तो गाईज अभी जाएं अभी इसमें फोम भर सकते हैं आप लोगों को बत जरूरी है EWS केटिगरी को सिरफ मैडिकल सेटिपिकेट है वो भी आप लोग रखिएगा फिजीकल के तहता फिट होना चाहिए फोटो और सिगनेचर होना चाहिए आधार काड़ हो या पिर पैन काड़ हो आधार काड़ लिंक बैंक अकाउंट भी होना जरूरी है इसमें आ जाएगा तो गाईज एक छोटी सी अपडेट है अगली बार फिर एको ने वीडियो की शुरुबात करेंगे वीडियो कैसा लगा कमेंट में जुरूर बताएं अगली आज का इतना ही थेंक यू जेहिन